नमस्कार दोस्तों, YouTube के चैनल Aapna Mandi में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप जानते ही हैं, इसी साल 2017 के आखिर में हिमाचल प्रदेश के 68 सीटों पर एमएलए के इलेक्शन होने वाले हैं, क्योंकि 7 जनवरी 2018 को वर्तमान सरकार का कार्यकाल ख़त्म होने वाला है। आजकल दोस्तों हर एक गली कूचे में, चाय की दुकान में, पार्क में, सब तरफ यही चर्चा चली है कि कौन होगा हिमाचल का अगला मुख्यमंत्री। फ़िलहाल वर्तमान समय में हिमाचल में कांग्रेस पार्टी की सरकार है। अगली सरकार कौन सी पार्टी बनाएगी, इसी चर्चा पर सब लोग बहसबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ कद्दावर नेताओं के नाम हम आपके लिए पेश कर रहे हैं जो आजकल लोगों की ज़ुबान पर हैं। आपकी इसके बारे में क्या राय है, कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं। हिमाचल के कद्दावर नेताओं में सबसे पहला नाम आता है हिमाचल के मुख्यमंत्री श्री virbhader singh जी का, जो उन्नीस सौ तिरासी से 1990 तक, उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक, फिर 2003 से 2007 तक और 2012 से लेकर वर्तमान समय तक हिमाचल के मुख्यमंत्री हैं। हिमाचल के दूसरे कद्दावर नेता हैं पूर्व मुख्यमंत्री श्री prem kumar dhumal, जो हिमाचल के बारहवें मुख्यमंत्री बने थे। prem kumar dhumal दो बार हिमाचल के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2003 तक और 2008 से 2012 तक। काफ़ी लोगों का सपना है कि वे फिर से हिमाचल के मुख्यमंत्री के रूप में सामने आए। himachal pradesh के कद्दावर नेताओं में से एक ठाकुर कौल सिंह, जो मंडी जिला से संबंध रखते हैं, 1977 में पहली बार हिमाचल विधानसभा के सदस्य चुने गए थे। इसके बाद उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार सात और 2012 में भी इन्होंने मंडी जिला के द्रंग विधानसभा सीट से जीत हासिल की। वर्तमान में ये हिमाचल सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। हिमाचल के कद्दावर नेता जगत प्रकाश नड्डा का नाम भी इसी फेहरिस्त में है। जगत प्रकाश नड्डा जी हिमाचल विधानसभा के तीन बार सदस्य रह चुके हैं और वर्तमान समय में हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा के सदस्य हैं और नरेंद्र मोदी जी की सरकार में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय का नेतृत्व कर रहे हैं। इसी फेहरिस्त में अगला नाम है अनुराग सिंह ठाकुर का। पूर्व मुख्यमंत्री prem kumar dhumal के सुपुत्र चौदहवीं, पंद्रहवीं और सोलहवीं लोकसभा में सांसद के रूप में हमीरपुर सीट से चुनाव जीते हैं। वे भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष भी रह चुके हैं और वर्तमान समय में हिमाचल प्रदेश क्रिकेट संघ के अध्यक्ष हैं। एक नाम और है दोस्तों जिसके लिए काफ़ी लोगों ने उम्मीद लगा रखी है। ये हैं हिमाचल की वर्तमान सरकार में परिवहन मंत्री जी एस बाली, गुरमुख सिंह बाली। उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये पहली बार हिमाचल विधानसभा के चुनाव में जीते थे। उसके बाद 2003, 2007 और 2012 में भी ये आम चुनाव जीते हैं। श्री बाली कांगड़ा जिले से संबंध रखते हैं और नगरोटा बगवां विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ते हैं।